और स्मॉल इंटेस्टाइन का जो लास्ट पार्ट है जिसको हम बोलते हैं इलियम, उसके बारे में जब बात करती है तो यहां पर एनसीईआरटी कहती है कि जो इलियम है ये हाईली कॉइल्ड है। हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं डॉक्टर manish sharma और आप देखना शुरू कर चुके हैं neet saral चैनल। ये चैनल आपकी NEET की तैयारी को और आसान बनाने के लिए और प्रभावी बनाने के लिए। तो आज इसी सीरीज में हम जूलॉजी में बात करने वाले हैं Digestion And Absorption चैप्टर के previous year questions के बारे में। अक्सर मैं ये पाता हूं कि बच्चे अलग-अलग क्वेश्चंस के एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन ना होने के चलते अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे, अलग-अलग जगहों पे कई सारे टीचर से पूछते हैं, कई सारे अपने साथियों से पूछते हैं और उन्हें एक प्रॉपर सॉल्यूशन नहीं मिलता। तो मुझे लगता है कि ये भी शायद एक वैल्यू एडिशन होगा कि हम जितने भी previous year questions आए हैं हम उनका एक प्रॉपर, एक सेटिस्फैक्ट्री आंसर आप तक लेके आए। तो मैं क्रोनोलॉजिकली शुरू करूंगा और अभी रिसेंट से शुरू करके हम बैकवर्ड जाएंगे, यानी कि मैं शुरू करूंगा neet 2022 से और इससे पहले जितने भी पेपर्स हुए हैं उनके बारे में हम बात करते जाएंगे और चैप्टर वाइज बात करते जाएंगे। उससे हमें फायदा जो होगा वो ये है कि एक तो देखिए क्वेश्चंस के थ्रू हमारे सारे कंसेप्ट रिवाइज हो जाएंगे, हमारे क्वेश्चंस भी हमको समझ में आ जाएंगे और इन फ्यूचर कभी भी अगर अपने को दिक्कत आती है तो हम वापस से देख सकते हैं कि कहाँ दिक्कत आई हमें। तो शुरू करते हैं। देखिए neet 2022 का जो पेपर हुआ, इस पेपर में एक क्वेश्चन आया था। पहले बच्चों एम्स का जो पेपर होता था वहां असर्शन रीजन क्वेश्चन खूब आते थे और वो जो क्वेश्चन है they were thought to be most tricky, या सबसे ज्यादा हम अगर कहें कि मुश्किल सवालों में काउंट होते थे। जब से एम्स होना बंद हुआ, NEET होना शुरू हुआ, तो फिर बायोलॉजी का पेपर एकदम आसान होने लगा, भाई सीधे वन वर्ड आंसर वाले क्वेश्चन आने लगे। पर इस बार 2022 में थोड़ी सी कहानी बदली और इस बार क्या किया कि असर्शन रीजन क्वेश्चंस को भी डाला गया या उससे मिलते जुलते कुछ क्वेश्चन डाले। उन्हीं में से एक क्वेश्चन डाइजेशन में आया है, देखते हैं क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है given below are two statements. आपको बच्चों यहां दो स्टेटमेंट्स दिए हैं। पहला स्टेटमेंट क्या कहता है कि fatty acid and glycerol can not be absorbed. तो इसमें कहा कि जो फैटी एसिड और ग्लिसरॉल है can not be absorbed into the blood.
अब देखिए एनसीईआरटी जब डाइजेशन के बाद एब्जॉर्प्शन की बात करती है तो वहां पे एनसीईआरटी लिखती है कि fatty acid and glycerol being insoluble in water can not be absorbed in blood. तो इसमें से क्या किया, बीइंग इनसॉल्युबल इन वाटर वाला पार्ट हटाया, बाकी की वही लाइन उठा करके रख दी है। तो ये जो स्टेटमेंट वन है हमारा, ये स्टेटमेंट वन हमारा बच्चों हो जाता है करेक्ट। तो मैंने कहा कि स्टेटमेंट वन आपका क्या है, so this one is correct statement. Now statement two ये कहता है कि स्पेशलाइज्ड लिम्फेटिक कैपिलरीज, जिनको हम क्या बोलते हैं, lacteal, carry chylomicrons into lymphatic vessel and ultimately into the blood. तो यहां पे एनसीईआरटी हमारी कहती है, और आप मेरे प्रीवियस वीडियो के अंदर देख सकते हैं जहां पे मैंने आपको बताया था कि एब्जॉर्प्शन कैसे होता है। तो वहां पर मैंने कहा था कि मिशेल का फॉर्मेशन होता है हमारी एलिमेंट्री कैनाल में, यानी कि इंटेस्टाइन की ल्यूमेन में। मिशेल बनता है जब जो है फैटी एसिड और ग्लिसरॉल के ऊपर बाइल सॉल्ट और वाटर एक कवरिंग बनाते हैं। लेटर ऑन जब ये एंटर करता है एंटेरोसाइट के अंदर, then it get converted into chylomicron, और काइलोमाइक्रोन में ट्राइग्लिसराइड होगा which will be covered by protein. तो ये जो काइलोमाइक्रोन यहां पर बना, ये काइलोमाइक्रोन क्या हुआ कि अब एंटर करेगा लैक्टियल में, लैक्टियल यानी कि लिम्फेटिक कैपिलरी में। तो वही बात यहां पर कही गई है जिसमें कहा स्पेशलाइज्ड लिम्फेटिक कैपिलरीज, जिनको हम क्या बोलते हैं, लैक्टियल। बच्चों इनको लैक्टियल क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनके अंदर फैट काफी ज्यादा प्रेजेंट है, जिस वजह से यहां पे लिम्फ का कलर आपको व्हाइटिश दिखाई देता है। That's why they are termed as lacteal. ये कैरी करते हैं काइलोमाइक्रोन्स को कहां पर, लिम्फेटिक वेसल में, और अल्टीमेटली कहां पर, ब्लड के अंदर। तो एनसीईआरटी कहती है कि जो ये लिम्फ है इसे अल्टीमेटली ड्रेन कर दिया जाता है मेजर वेन्स के अंदर। तो मेजर वेन्स में क्या भरा है, ब्लड भरा है ना, यानी कि स्टेटमेंट टू भी हमारा सही है। अब आगे क्वेश्चन कहता है in the light of the above statements choose the most appropriate answer from the options given below. अब इसमें देखिए फर्स्ट आपका कहता है both statement one and statement two are correct. तो हमने देखा स्टेटमेंट वन भी करेक्ट था और टू भी करेक्ट है। ऑप्शन टू कहता है both statement one and two are incorrect, नहीं भाई दोनों करेक्ट है। ऑप्शन थ्री हमारा कहता है statement one is correct but statement two is incorrect. तो ये वाला स्टेटमेंट भी हमारा, ये ऑप्शन भी गलत हो गया। और फोर ने कहा कि statement one is incorrect but statement two is correct, नहीं, हमने देखा कि दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो बनेगा अपना ऑप्शन नंबर वन।
अब यहां पर अगर इस क्वेश्चन में आपको कहीं डाउट आता है, कोई दिक्कत आती है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके बता सकते हैं, जिससे कि हम इस क्वेश्चन को वापस एक बार रिवाइज करें या अकॉर्डिंगली मैं आपके कमेंट के लिए रेस्पॉन्ड करूं। अब देखते हैं अगले क्वेश्चन को। तो neet 2022 में ही Digestion से एक और क्वेश्चन आया था। लगभग लगभग हर साल Digestion से दो के आसपास क्वेश्चन तो आते आते हैं। तो इसमें कहा कि which of the following function is not performed by. देखिए बच्चों, जब भी आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो तो आपको हमेशा नॉट, करेक्ट, इनकरेक्ट इन सारी चीजों पर बड़ा ध्यान देना होता है, क्योंकि क्वेश्चन के मायने बदल जाते हैं। Not performed by secretions from salivary gland, यानी कि हम बात किसकी कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली बच्चों हम बेटा यहां पर बात कर रहे हैं सलाइवा के बारे में कि जो सलाइवा है वो इनमें से कौन सा फंक्शन परफॉर्म नहीं करता। फर्स्ट कहा control bacterial population in mouth. To be very precise, यहां माउथ की जगह पर होना चाहिए था बक्कल कैविटी, पर ठीक है माउथ है चलेगा। कंट्रोल कैसे करता है, तो हमारी एनसीईआरटी ही कहती है कि जो सलाइवा है इसके अंदर मौजूद होता है लाइसोजाइम, और ये जो लाइसोजाइम है बच्चों ये कहा जाता है कि एंटीबैक्टीरियल होता है। लाइसोजाइम क्या होता है बेटा? एंटीबैक्टीरियल होता है। अब why lysozyme is antibacterial? तो आंसर ये है कि लाइसोजाइम क्या करता है, ये बेटा ब्रेक कर देता है पेप्टाइडोग्लाइकन को, और ये जो पेप्टाइडोग्लाइकन्स हैं they are present in bacterial cell wall. तो पेप्टाइडोग्लाइकन्स को ब्रेक करेगा यानी कि बैक्टीरियल सेल वॉल को तोड़ेगा, तो ऑब्वियस सी बात है बैक्टीरिया की डेथ होगी। तो एंटीबैक्टीरियल एजेंट की तरह काम यहां पर कौन कर रहा है, लाइसोजाइम ने काम किया, यानी कि स्टेटमेंट वन हमारा सही है। और क्वेश्चन ने पूछा क्या है कि क्या परफॉर्म नहीं किया जाता। तो अब देखिए, तो हमारा कहता है digestion of complex carbohydrate. Complex carbohydrate का मतलब क्या हुआ, तो कार्बोहाइड्रेट यानी कि सैकेराइड, इनको अगर हम देखें तो बेटा मोनोसैकेराइड, ऑलिगोसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड में हम डिवाइड करते हैं। इन तीनों कैटेगरीज में से सबसे ज्यादा जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है obviously that molecule is polysaccharide. तो यहां पर जो पॉलीसैकेराइड है वो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट हुआ, और पॉलीसैकेराइड का ही यहां पर हम एक एग्जांपल लेते हैं स्टार्च। तो हम जानते हैं कि हमारा जो बक्कल कैविटी है यहाँ पे स्टार्च का Digestion किया जाता है। तो बच्चों अपन जानते हैं ना कि स्टार्च को डाइजेस्ट करता है ptyalin at the pH of 6.8।
तो इसने पीएच 6.8 पर इसे डाइजेस्ट किया और ये इसे कन्वर्ट करेगा डाइसैकेराइड, और यहाँ जो डाइसैकेराइड बनेगा इसका नाम क्या होता है बेटा, तो बताओ जरा, इसका नाम है माल्टोस। तो डाइसैकेराइड यानी कि माल्टोस के अंदर इसे कन्वर्ट किया। तो हमने कहा digestion of complex carbohydrate. Next कहा ल्यूब्रिकेशन ऑफ ओरल कैविटी। तो देखिए एक कंडीशन होती है जिसको हम बोलते हैं बेटा एटाइलिज्म। एटाइलिज्म का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ सलाइवा। अगर सलाइवा का सेक्रीशन ना हो रहा हो तो उस कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं, एटाइलिज्म कहा जाता है। यानी कि जब अगर सलाइवा का सेक्रीशन नहीं होगा तो अपना मुंह एकदम सूख जाएगा, और मुंह सूखा तो ऑब्वियस सी बात है कि हमको बोलने में दिक्कत आएगी। क्यों दिक्कत आ रही है? क्योंकि हमारे बोलने के लिए बक्कल कैविटी को ल्यूब्रिकेट करना काम किसका होता है, तो ये काम है आपका सलाइवा का, यानी कि थर्ड वाला फंक्शन भी है। फिर इसमें कहा फोर्थ में डाइजेशन ऑफ डाइसैकेराइड, तो ये इसका फंक्शन नहीं, कैसे नहीं है? अब देखिए डाइसैकेराइड का डाइजेशन कौन करता है, तो डाइसैकेराइड का डाइजेशन करने वाले जो एंजाइम हैं उनको हम क्या बोलते हैं बेटा, डाइसैकेराइडेज कहते हैं। और ये जो डाइसैकेराइडेज हैं ये आते कहां से हैं, तो all the disaccharidases are secreted by intestinal juice. ये कहां मौजूद होते हैं, इंटेस्टाइनल जूस में। और हम जानते हैं कि इंटेस्टाइनल जूस यानी कि जिसको हम सक्कस एंटेरिकस कहते हैं, उसका सेक्रीशन कहां से होता है, तो क्रिप्ट ऑफ लिबरकुहन का सेक्रीशन, ब्रूनर्स ग्लैंड का सेक्रीशन और गोबलेट सेल का म्यूकस, तीनों चीजों को मिला करके हम नाम क्या देते हैं बेटा, सॉरी, हमने नाम क्या दिया, इंटेस्टाइनल जूस कहा। तो ये काम किसका है, इंटेस्टाइनल जूस का काम है ना, ये सलाइवा का काम नहीं। तो यानी कि यहां क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर 4। तो इस तरीके से हमने देखा कि ये क्वेश्चन हमसे पूछ रहा था कि कौन सा ऑप्शन इनकरेक्ट है, तो हमने वो फाइंड आउट करके बताया। अब देखते हैं इसके बाद, देखिए neet 2022 में तो ये दो क्वेश्चंस आए। अब इसके बाद अगला हम देखते हैं, तो अब आ जाता है neet 2021। 21 में देखिए कौन से क्वेश्चन पूछे गए। तो यहां पर कहा कि sphincter of Oddi is present at, sphincter of Oddi कहां पाया जाता है, तो इसको जरा देख लेते हैं कि होता कहां पर है। तो बच्चों ये हमारा लिवर बाइलोब्ड होता है, हम जानते हैं। लिवर के जो लोब्स हैं इनमें से ये वाला हमारा राइट लोब हो गया, ये वाला कौन सा हो गया, लेफ्ट लोब है। अब जो राइट लोब है इसी के पास में यहां पर पाया जाता है गॉल ब्लैडर, तो यहीं पर देखिए गॉल ब्लैडर का कुछ पोर्शन इसके पीछे हिडन होता है, तो वो पोर्शन मैंने हिडन बनाया। अब इधर राइट लोब और लेफ्ट लोब, इन दोनों से एक एक डक्ट बाहर आती है। ये जो राइट और लेफ्ट लोब से डक्ट बाहर आ रही है, इनको बच्चों हम नाम क्या देते हैं? So they are called as right and left hepatic duct. तो ये हुआ हमारा राइट और लेफ्ट हेपेटिक डक्ट हुआ। ये जो राइट और लेफ्ट हेपेटिक डक्ट है, ये आगे चल करके कंबाइन करती है। जब ये कंबाइन करेगी तो अब एक बड़ी डक्ट बनी, जिसको हम बच्चों नाम देते हैं कॉमन हेपेटिक डक्ट कहा जाता है। तो ये अब क्या बन गया? कॉमन हेपेटिक डक्ट बना। अब ये कॉमन हेपेटिक डक्ट में गॉल ब्लैडर से आकर के एक डक्ट ओपन होती है। तो गॉल ब्लैडर से जो डक्ट यहां पर आ रही है, इसको नाम क्या दिया जाता है? तो बच्चों इसको हम नाम देते हैं सिस्टिक डक्ट। गॉल ब्लैडर एक सिस्ट जैसी स्ट्रक्चर है ना, तो इसीलिए डक्ट को हम नाम क्या दे देते हैं? सिस्टिक डक्ट इसे कहा जाता है। तो ये जो सिस्टिक डक्ट है, इसने कंबाइन किया कॉमन हेपेटिक डक्ट के साथ। जब ये cystic duct common hepatic duct से कंबाइन करेगी, तो अब कंबाइन करने के बाद अब आगे जो डक्ट कंटिन्यू करती है, इसे कहा जाता है कॉमन बाइल डक्ट। तो यहां पर ये जो डक्ट बनी, इसका नाम क्या है बेटा? कॉमन बाइल डक्ट नाम है इसका। ये जो कॉमन बाइल डक्ट यहां पर बना, इसमें पेनक्रियास से आकर के एक डक्ट ओपन होती है, तो ये हो गया अपना पेनक्रियास। पेनक्रियास से एक डक्ट आकर के यहां पर ओपन होने वाली है, तो ये हमारा पेनक्रियास है। और पेनक्रियास से जो डक्ट आकर के यहां पर ओपन हुई, ये डक्ट आई, इसको बोलते हैं पेनक्रियाटिक डक्ट। जब ये कॉमन बाइल डक्ट और पेनक्रियाटिक डक्ट कंबाइन कर जाते हैं, तो ये कंबाइन करने के बाद अब कंटिन्यू करते हैं एक छोटी सी डक्ट के फॉर्म में। और ये जो छोटी सी डक्ट यहां पर बनती है, इस डक्ट को बेटा नाम दिया जाता है हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट। क्या नाम देते हैं? हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट कहा जाता है। तो जब इसने कंबाइन किया, then upon combining it formed hepatopancreatic duct. तो हमने कहा कि जब ये कंबाइन करेगा तो अब यहां पर जो डक्ट बनेगी, इस डक्ट को हमने नाम क्या दिया बेटा? तो इसको मैंने कह दिया कि यह है हमारा हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट।
अब ये जो हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट है ये आगे जाकर के एक डायलेशन डेवलप करता है। एक डायलेशन डेवलप करने का मतलब है कि एक वाइड स्ट्रक्चर बनाएगा। और हमेशा ध्यान रखें कि जब भी कोई वाइड स्ट्रक्चर ऐसी बनती है तो हम हमेशा उसे नाम देते हैं एम्पुला। क्या नाम देंगे? एम्पुला। तो जब भी अगर कोई डक्ट है, उसका एक एंड कहीं पर डायलेटेड है, ज्यादा चौड़ा हो गया, तो आपने उसे नाम दे दिया एम्पुला। ये जो एम्पुला यहां पर बना इसको नाम दिया जाता है एम्पुला ऑफ वेटर। तो इसको नाम क्या देते हैं हम? एम्पुला ऑफ वेटर नाम दिया जाता है। तो ये जाकर के आगे कंटिन्यू कर जाता है in form of ampulla of Vater के फॉर्म में कंटिन्यू करेगा। और ये जो एम्पुला ऑफ वेटर है इसके लास्ट में आपको यहां पर दिखाई देता है एक स्फिंक्टर जिसको नाम दिया जाता है स्फिंक्टर ऑफ ओडी। तो इसको हमने बच्चों नाम क्या दिया है? तो मैंने इसको बोल दिया कि this one is sphincter of Oddi. और ये जो स्फिंक्टर ऑफ ओडी है ये कहां जाकर के ओपन होगा? तो स्फिंक्टर ऑफ ओडी जाकर के ओपन कहां होता है? ड्यूोडेनम में। यानी कि ये जो एम्पुला ऑफ वेटर है ये एम्पुला ऑफ वेटर कहां पर जाकर के बच्चों ओपन हो रही है? तो ये ओपन होती है जाकर के ड्यूोडेनम में। तो अब हमने जो कुछ सीखा उसके हिसाब से हम देखते हैं क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए। तो कहा sphincter of Oddi is present at, कहां पाया जा रहा है? हेपेटोपेनक्रियाटिक एम्पुला या एम्पुला ऑफ वेटर जो है ये जब ड्यूोडेनम में ओपन हो रहा है तो वहां पर मौजूद है। तो देखिए फर्स्ट इलियोसीकल जंक्शन, बताओ क्या ऐसा है? नो, इलियोसीकल जंक्शन पे नहीं है। यहां पर पाया जाता है इलियोसीकल वाल्व। यहां पर एक वाल्व होता है जो प्रिवेंट करता है back flow of faecal material को, जिसको हम बोलते हैं इलियोसीकल वाल्व। तो ये हमारा आंसर नहीं है। सेकेंड कहा junction of hepatopancreatic duct and duodenum, this one is correct answer. फिर इसमें कहा गैस्ट्रोइसोफेजियल जंक्शन, नहीं, गैस्ट्रोइसोफेजियल जंक्शन पे जो स्फिंक्टर पाया जाता है इसको हम बेटा बोलते हैं कार्डियक स्फिंक्टर कहा जाता है। तो इसको हमने क्या कहा? कार्डियक स्फिंक्टर, या इसे गैस्ट्रोइसोफेजियल स्फिंक्टर कहा जाता है, जो कि स्टमक से फूड को वापस से ईसोफेगस में आने से रोकता है। तो यहां पे ये भी हमारा सही आंसर नहीं है। तो फिर अब देख लेते हैं fourth, junction of jejunum and duodenum. अगर आप देखें तो ड्यूोडेनम पहले आता है, इसके बाद जेजनम आता है। Both are the part of small intestine. तो ये दोनों ही बच्चों पार्ट है किसके? So they are part of small intestine. तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन के जो पार्ट्स हैं, इन पार्ट्स के बीच में यहां पर ऐसा कोई भी स्फिंक्टर नहीं पाया जाता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि ये क्वेश्चन का सही आंसर जो हमारा जाएगा वो कौन सा होगा बेटा? Option number 2। अब यहां पर हम जब देख चुके हैं दो क्वेश्चंस के बारे में, रादर neet 2021 का एक क्वेश्चन हमने देखा, तो अब neet 2021 का जो अगला क्वेश्चन है उसको हम जरा देख लेते हैं। यहां पर कहा succus entericus is referred to as, यानी कि सकस एंटेरिकस का मतलब क्या होता है? तो सकस एंटेरिकस हम किसको बोलते हैं बेटा? तो ऑब्वियस सी बात है, ये आपने याद कर ही रखा होगा कि ये नाम होता है इंटेस्टाइनल जूस का। इंटेस्टाइनल जूस में तीन सेक्रीशंस इन्वॉल्व होते हैं। Secretion from crypt of Lieberkuhn, तो जो क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुहन पाई जाती हैं इनका सेक्रीशन होता है। क्रिप्ट ऑफ लिबरकुहन के बाद फिर आ जाता है सेक्रीशन ऑफ गोबलेट सेल। तो यहां पर जो गोबलेट सेल पाई जाती हैं जिनसे कि एल्कलाइन म्यूकस सेक्रीट होता है, तो एल्कलाइन म्यूकस सेक्रीट करने वाली ये गोबलेट सेल जो है इनका सेक्रीशन भी यहां पर मौजूद होगा। एंड द थर्ड वन, यहां इंटेस्टाइनल जूस में और मौजूद होता है जब हम बात करते हैं कि सेक्रीशन ऑफ ब्रूनर्स ग्लैंड, यहां ब्रूनर्स ग्लैंड से हम कहते हैं कि ये बेटा सेक्रीट करता है नॉन एंजाइमेटिक एल्कलाइन सेक्रीशन। ये तीनों चीजों को मिलाकर के हम क्या बोलते हैं? तो इन तीनों को मिलाकर के कलेक्टिवली क्या नाम दिया जाता है? सकस एंटेरिकस नाम दिया जाता है। तो सकस एंटेरिकस किसका दूसरा नाम हुआ? इंटेस्टाइनल जूस का। बाकी आप देखिए पेनक्रियाटिक जूस आप जानते हैं कि secretion from pancreas will be called as pancreatic juice. फिर आप जानते हैं गैस्ट्रिक जूस यानी कि सेक्रीशन फ्रॉम स्टमक या गैस्ट्रिक ग्लैंड के सेक्रीशन को हम क्या नाम देंगे? तो इसे नाम दिया जाएगा गैस्ट्रिक जूस। और काइम भी आप जानते हैं कि जब हमारा जो बोलस है वो स्टमक के अंदर जाकर के गैस्ट्रिक जूस के साथ मिक्स हो जाता है, तब जो प्रोडक्ट बनता है उसको हम क्या बोलते हैं? काइम नाम देते हैं। तो हमने इस तरीके से देखा कि इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 2 यानी कि इंटेस्टाइनल जूस।
अब बच्चों हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे, यानी कि आ जाता है neet 2020 पर। आप देखें तो ब्रैकेट में लिखा है कोविड नाइनटीन। आपको याद होगा कि, अ, 2020 में neet दो बार हुआ था, एक बार सारे बच्चों के लिए और एक बार उन बच्चों के लिए जिनको जब neet हुआ था उस टाइम पर जो कोविड अफेक्टेड थे उन बच्चों के लिए एक अलग से पेपर लिया गया था। तो वो कोविड नाइनटीन वाला जो पेपर था उस पेपर के अंदर कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए वो हम जरा देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन पूछा, intrinsic factor that help in absorption of vitamin B twelve is secreted by. यहां जो इंट्रिंसिक फैक्टर है, ये इंट्रिंसिक फैक्टर का पूरा नाम होता है कैसल्स इंट्रिंसिक फैक्टर। तो इसे क्या कहा जाता है बेटा? कैसल इंट्रिंसिक फैक्टर बोलते हैं। और एक्चुअली ये फैक्टर ना होकर के दो होते हैं, फैक्टर्स कहा जाए तो ज्यादा बेहतर है। केमिकली ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं, ये कंबाइन करते हैं आपका जाकर के विटामिन बी ट्वेल्व यानी कि साइनोकोबालामिन के साथ, एंड then vitamin B twelve का एब्जॉर्प्शन होता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन के लिए जो इंट्रिंसिक फैक्टर है इनका सेक्रीशन कौन करता है? तो फर्स्ट में कहा गोबलेट सेल, नहीं गोबलेट सेल से नहीं आते हैं, सॉरी। सेकेंड में कहा हेपेटिक सेल यानी कि लिवर की सेल, नहीं यहां से भी नहीं आते। फिर कहा ऑक्सिंटिक सेल, सही। ये जो ऑक्सिंटिक सेल है इसी सेल का बच्चों दूसरा नाम क्या होता है? तो ऑक्सिंटिक सेल को ही हम दूसरा नाम देते हैं पैराइटल सेल। तो ऑक्सिंटिक सेल का ही एक और नाम आपके पास क्या हो गया बेटा? पैराइटल सेल है। ये ऑक्सिंटिक या पैराइटल सेल कहां पाई जाती हैं? So they are cells of gastric gland. तो गैस्ट्रिक ग्लैंड की सेल्स हैं जिनको हम बोलते हैं ऑक्सिंटिक या पैराइटल सेल जिसे कहा जाता है। अब ये जो ऑक्सिंटिक या पैराइटल सेल यहां पर है जिससे सेक्रीट हुआ इंट्रिंसिक फैक्टर, तो ये इंट्रिंसिक फैक्टर काम क्या कर रहा था? तो हमने कहा था विटामिन बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन कराता है। बात आती है कि अगर ये ऑक्सिंटिक या पैराइटल सेल हम मान लें कि अगर इन केस अगर ये डैमेज हो जाए, तो अगर ये डैमेज होगा तो इसके डैमेज होने पर बच्चों क्या होगा कि इस सेल के डैमेज होते ही सेक्रीशन ऑफ इंट्रिंसिक फैक्टर बंद हो जाएगा। तो सेक्रीशन ऑफ इंट्रिंसिक फैक्टर बंद होते ही there will be deficiency of vitamin B twelve. तो डेफिशिएंसी हो जाएगी, और डेफिशिएंसी किसकी होगी बेटा? विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाती है। और विटामिन बी ट्वेल्व की अगर डेफिशिएंसी हुई तो इसकी वजह से डिजीज होती है जिसको हम बोलते हैं पर्निशियस एनीमिया। क्या कहा जाता है? पर्निशियस एनीमिया कहा जाता है।
पर्नीशियस एनीमिया का कैरेक्टर है कि यहां पर जो आरबीसी है, ये आरबीसी कंपैरेटिवली लार्ज होगी, इमेच्योर होगी। तो आरबीसी यहां पर लार्ज होती है, इमेच्योर आरबीसी बनती है। और ये जो लार्ज और इमेच्योर आरबीसी है, it is finally destroyed in spleen. Spleen इसको डेस्ट्रॉय कर देता है। तो इसकी वजह से ओवरऑल आरबीसी काउंट क्या रहा? कम। आरबीसी कैसी थी? कंपैरेटिवली बड़ी थी, इमेच्योर थी। तो वो जो बड़ी और इमेच्योर आरबीसी बनती है उस डिजीज को क्या कहा जाता है? Pernicious anaemia. तो यहां पर हमने देखा कि ऑक्सिंटिक सेल सही आंसर है। अब बात आती है फोर्थ ऑप्शन यानी कि चीफ सेल के बारे में। तो अगर मैं इस चीफ सेल को देखूं कि ये क्या होती है, तो चीफ सेल जो है इससे ही सेक्रेट हो रहा था आपका एंजाइम, जिसको आपने क्या नाम दिया था? पेप्सिनोजन। इन्फेंट के अंदर यहां से सेक्रेट होता है प्रोरेनिन, और यहीं से सेक्रेट होता है बेटा गैस्ट्रिक लाइपेज एंजाइम सेक्रेट होता है। तो गैस्ट्रिक लाइपेज, प्रोरेनिन और पेप्सिनोजन, इनका सेक्रीशन करना काम था चीफ सेल का। तो यानी कि ये भी हमारा सही आंसर नहीं हुआ। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा? Option number 3। अब यहां पर इन क्वेश्चंस के बाद हम देखते हैं अगले क्वेश्चन। कोविड नाइनटीन में देखिए एक और क्वेश्चन भी आया था जिसमें कहा प्रोटियोलाइटिक एंजाइम। प्रोटियोलाइटिक यानी कि प्रोटीन को तोड़ने वाला एंजाइम, नाम क्या है एंजाइम का? रेनिन। कहां पाया जाता है? तो रेनिन कहां पर प्रेजेंट होगा? तो अभी हमने पिछले क्वेश्चन के अंदर ही बात की थी कि प्रोरेनिन को सेक्रेट कौन करता है? गैस्ट्रिक जो है चीफ सेल। तो हमने बात की थी ना अभी कि प्रोरेनिन, इसके बारे में हमने कहा था कि it is secreted in gastric juice, यानी कि गैस्ट्रिक ग्लैंड से सेक्रेट होता है। और गैस्ट्रिक ग्लैंड में कौन सी सेल थी यहां पर? चीफ सेल, जिसे सेक्रेट हुआ। तो चीफ सेल ने सेक्रेट किया प्रोरेनिन को। अब ये प्रोरेनिन पाया किसके अंदर जाता है? तो हमने कहा था कि प्रोरेनिन होता है only in case of infants, यानी कि एडल्ट के अंदर प्रोरेनिन नहीं पाया जाता। अब ये प्रोरेनिन करता क्या है? तो इस प्रोरेनिन को पहले HCl बच्चों कन्वर्ट किसके अंदर करता है? रेनिन में। और फिर इस रेनिन का काम क्या होता है कि जो मिल्क प्रोटीन थी यानी कि केसीन, रेनिन का काम क्या होगा? ये मिल्क प्रोटीन यानी कि केसीन को तो केसीन यहां पर क्या है बेटा? It is milk protein. ये रेनिन इस मिल्क प्रोटीन यानी केसीन को कन्वर्ट कर देता है कैल्शियम पैराकैसिनेट में, और ये जो कैल्शियम पैराकैसिनेट बनता है इसका अपीयरेंस होता है कर्ड लाइक। तो कैल्शियम पैराकैसिनेट का अपीयरेंस कैसा रहेगा? कर्ड लाइक अपीयरेंस होता है। इसको हम बोलते हैं कर्डलिंग ऑफ मिल्क। किसके अंदर होता है बेटा? तो इन्फेंट्स के अंदर पाया जाता है। तो ये जो एंजाइम है, आप यहां देखें, जब भी अगर रेनिन आता है तो आप हमेशा स्पेलिंग पे ध्यान देंगे। एक तो रेनिन होता है R E N I N और दूसरा रेनिन होता है R E double N I N. ये जो ऊपर वाला रेनिन है ये बेटा हार्मोन है और ये आपके काम आता है एक्सक्रीशन में, जब आप रास पाथवे पढ़ते हैं वहां पर। और ये जो डबल एन आई एन लिखा जाता है it is name of enzyme और ये Digestion में मदद करता है। यहां क्वेश्चन ने हमसे पूछा कौन सा? डबल एन वाला। कहां पाया जा रहा है? गैस्ट्रिक ग्लैंड सेक्रीट कर रही है, यानी कि it will be present in gastric juice. तो यहां इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। अब इसके बाद हम अगले क्वेश्चन पर जरा पढ़ लेते हैं। देखिए neet 2020 में यहां पर क्वेश्चन पूछा गया, identify the correct statement with reference to human digestive system. तो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना था। अभी तक आप देखें लगभग हर साल Digestion से दो करीब क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है Digestion. फर्स्ट कहा ileum opens into small intestine. पहले देखिए क्वेश्चन पूछ क्या रहा है आपसे कि करेक्ट स्टेटमेंट क्या है। फर्स्ट में कहा इलियम ओपन होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन पार्ट होते हैं, ड्यूोडेनम, जेजुनम और इलियम। तो मतलब ये तो गलत हो गया ना भाई, ileum itself is a part of small intestine, तो फिर इलियम स्मॉल इंटेस्टाइन में कैसे ओपन होगा? और स्मॉल इंटेस्टाइन में ओपन होता कौन है? तो हम जानते हैं स्टमक ओपन होता है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर वन हमारा इनकरेक्ट। फिर टू में कहा serosa is the innermost layer of alimentary canal. यहां पर यह गलत हो गया इसलिए क्योंकि यहां पर कह दिया आपने इनरमोस्ट, जबकि सिरोसा एक्चुअली क्या होती है, तो ये तो बेटा आउटर मोस्ट कवरिंग है ना, तो serosa is outer most covering, ना कि इनर मोस्ट कवरिंग है। तो सिरोसा को आपने कहा कि it is outer most layer of alimentary canal. तो एलिमेंट्री कैनाल की आउटर मोस्ट इस लेयर को नाम क्या दिया जाता है? सिरोसा नाम देते हैं। अब जो सिरोसा है ये बनी किसकी होती है? तो सिरोसा के अंदर दो चीजें होती हैं, एक तो थिन मीसोथीलियम पाई जाती है और साथ में यहां पर कुछ कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट होते हैं। दोनों चीजों को मिलाकर के हम बोलते हैं सिरोसा।
तो सेकेंड वाला ऑप्शन जो है ये भी हमारा गलत हो गया। फिर इसमें अगला कहा कि ileum is a highly coiled part. अब देखिए एनसीईआरटी जब बात करती है बेटा ड्योडेनम के बारे में, तो ड्योडेनम के बारे में एनसीईआरटी लिखती है कि it is C shaped. Duodenum के बाद फिर जब एनसीईआरटी बात करती है बेटा जेजनम के बारे में, तो एनसीईआरटी लिखती है कि it is long and coiled. और स्मॉल इंटेस्टाइन का जो लास्ट पार्ट है जिसको हम बोलते हैं इलियम, उसके बारे में जब बात करती है तो यहां पर एनसीईआरटी कहती है कि जो इलियम है ये हाईली कॉइल्ड है। ये एनसीईआरटी की लाइंस है। तो अब आप देखिए यहां पर क्या कहा कि ileum is highly coiled part, यानी कि ये वाला स्टेटमेंट हमें सही लग रहा है कि स्टेटमेंट सही है। एक बार हम ऑप्शन फोर भी देखेंगे। ऑप्शन फोर हमारा कहता है कि vermiform appendix arises from duodenum, ये गलत है। वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स अराइज कहां से होती है? तो ये एक्चुअली बेटा अराइज होती है सीकम से ना, तो क्योंकि यहां ड्यूोडेनम लिखा है तो यानी कि आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है ये भी इनकरेक्ट हो जाता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि यहां पर इस क्वेश्चन में जो करेक्ट आंसर जाएगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर थ्री। अब यहां तक तो बात हुई neet 2020 के इस क्वेश्चन की। अब अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है एंजाइम एंटेरोकाइनेज। ये जो एंटेरोकाइनेज है इसको बच्चों हम आजकल एक नया नाम देते हैं, it is also called as enteropeptidase. Enterokinase का ही एक और नाम क्या है? एंटेरोपेप्टाइडेज। तो अगर आपको कहीं पर एंटेरोपेप्टाइडेज लिखा मिलता है तो आप परेशान ना हो, उसी एंजाइम की बात की जा रही है। एंटेरोकाइनेज नाम में देखो एज वर्ड आता है ना, इसका मतलब enzyme. Help in conversion of, enzyme आता कहां से है? तो ये जो एंटेरोकाइनेज है ये मौजूद होता है आपके इंटेस्टाइनल जूस में। कहां पर पाया जाता है? इंटेस्टाइनल जूस के अंदर प्रेजेंट होता है। और एंटेरोपेप्टाइडेज या एंटेरोकाइनेज का काम क्या होता है कि ये बेटा ट्रिप्सिनोजन जो कि पेनक्रियास से इनएक्टिव फॉर्म में सेक्रीट हुआ था, इसको ये एंटेरोकाइनेज कन्वर्ट करता है ट्रिप्सिन में। तो trypsinogen is converted into trypsin. Trypsinogen कैसा है? इनएक्टिव है। जबकि वहीं पर जो ट्रिप्सिन बना ये कैसा होता है? एक्टिव होता है। तो ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करना काम किसका है? एंटेरोपेप्टाइडेज का काम होता है या एंटेरोकाइनेज का काम है। तो हमने कहा कि ये हेल्प करेगा in conversion of trypsinogen into trypsin.
बाकी के ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट कहता है प्रोटीन इंटू पॉलीपेप्टाइड, तो ये गलत। भाई ये काम किसका था? पेप्सिन का काम है, ट्रिप्सिन का काम है, कोई भी करेगा। पर पहली बात तो प्रोटीन से पॉलीपेप्टाइड नहीं बनेंगे, पॉलीपेप्टाइड का ही दूसरा नाम प्रोटीन होता है। अगर ओलिगोपेप्टाइड, डाइपेप्टाइड वगैरह बनाने भी हैं तो उसके लिए दूसरे एंजाइम है हमारे पास। फिर आप देखिए ऑप्शन थ्री कहता है केसिनोजन इंटू केसीन, ये गलत है। केसिनोजन नाम की कोई चीज होती ही नहीं है। केसीन मिल्क प्रोटीन का नाम है। ये जब इसे तोड़ता है रेनिन, हमने पिछले क्वेश्चन के अंदर ही देखा, तो फिर इसे कन्वर्ट किया जाता है कैल्शियम पैराकेसिनेट में। केसिनोजन नाम की चीज नहीं होती। फोर कहता है पेप्सिनोजन इंटू पेप्सिन, पेप्सिनोजन को पेप्सिन में कन्वर्ट करने वाला जो फैक्टर है वो फैक्टर कौन होता है? एचसीएल। तो इस तरीके से हमने देखा कि यहां इस क्वेश्चन का जो सही आंसर गया वो अपना कौन सा गया? ऑप्शन नंबर यहां जाता है टू, यानी कि ट्रिप्सिनोजन इंटू ट्रिप्सिन। तो neet 2020 का क्वेश्चन हमने देखा। आज बच्चों हमने बात की neet 2020 के बारे में। अच्छा एक बार और देख लेते हैं, आगे भी क्वेश्चन है क्या? आ, नहीं, चलिए तो हमने बात की neet 2020 के क्वेश्चन के बारे में। तो ये कुछ क्वेश्चंस अपन ने यहां पे देखे। अब यहां पर हम आगे देख लेते हैं एक और क्वेश्चन को जो आया था आपका neet 2021 में। इसमें कहा कि match the following structure with their respective location in organs. तो मैचिंग वाला क्वेश्चन है। मैचिंग वाले क्वेश्चन कई बार बड़े आसान होते हैं। आप सबसे पहले क्या करें कि आप यहां देखें कि सबसे ज्यादा डिफरेंसेस आपको कहां दिख रहे हैं। तो आप अगर देखेंगे तो आपको सबसे ज्यादा जो डिफरेंसेस हैं आपको यहां दिखाई दे रहे हैं डी के अंदर, ठीक। अब डी के अंदर जो डिफरेंसेस अपने को दिख रहे हैं, इसका मतलब है कि अगर हमने डी को सही पकड़ लिया तो हमें बाकी क्वेश्चन सॉल्व करना कंपेटिवली आसान हो जाएगा। पर क्योंकि हम तो सीख रहे हैं तो हमें पूरा वन बाई वन करना है, तो हम एक तरफ से शुरू करते हैं। इधर दिया क्रिप्ट ऑफ लिबरकुहन कहां पाया जाता है? तो क्रिप्ट ऑफ लिबरकुहन होता है at the base of villi, और विलाई कहां है? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर है। यानी कि क्रिप्ट ऑफ लिबरकुहन की मैचिंग किसके साथ होनी चाहिए? स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ। अब क्रिप्ट ऑफ लिबरकुहन के बाद फिर अगला देखिए क्या आ गया आपका, ग्लिसन्स कैप्सूल। तो लिवर की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट कही जाती है हेपेटिक लोब्यूल, और जो हेपेटिक लोब्यूल है उसके ऊपर एक टफ कनेक्टिव टिश्यू की पतली लेयर पाई जाती है जिसको हम नाम देते हैं ग्लिसन्स कैप्सूल। तो यानी कि ग्लिसन्स कैप्सूल किसके साथ मैच करना चाहिए बेटा? लिवर के साथ। अब ग्लिसन्स कैप्सूल के बाद देखिए फिर कहा आइलेट ऑफ लैंगरहैंस। पेनक्रियास का जो एंडोक्राइन पार्ट है वहां आइलेट ऑफ लैंगरहैंस पाए जाते हैं, जिसके अंदर अल्फा और बीटा सेल्स पाई जाती हैं। Alpha, beta, delta, PP cells भी होती हैं। तो ये जो सेल्स हैं they are related to पेनक्रियास। अब आया ब्रूनर्स ग्लैंड। अभी हमने एक क्वेश्चन में बात की थी नॉन एंजाइमेटिक एल्कलाइन सेक्रीशन आता है और they are present in सब म्यूकोसा ऑफ ड्यूोडेनम, तो ड्यूोडेनम के सब म्यूकोसा के अंदर है। अब जरा हम मैच कराते हैं, तो देखिए ए का थर्ड कहां दिया है, ये तीन ऑप्शन के अंदर दिया है। अब देखो बी का बेटा फोर कहां दिया है, तो केवल आपका ऑप्शन नंबर वन के अंदर दिया है, जहां ए का थर्ड भी और बी का फोर भी है। फिर देखिए सी, सी का क्या दिया, फर्स्ट, और डी यानी कि ब्रूनर्स ग्लैंड, इसका क्या दिया गया है, सेकेंड। तो यानी कि यहां पर जो ऑप्शन नंबर वन है हमारा वो एकदम करेक्ट मैच है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, ऑप्शन वन। अब देखिए शॉर्टकट जो मैंने आपको कहा था कि आप क्या करें कि सबसे ज्यादा डिसिमिलर को आप मिलाएं। मान लो अगर मैं यहां से मिलाना शुरू करता तो मिलाते ही मुझे ब्रूनर्स ग्लैंड से रिलेटेड कौन दिखाई देता, ड्यूोडेनम। मैंने सिर्फ एक पढ़ा, एक के पढ़ते ही मुझे समझ में आ गया कि बाकी ये तीन गलत, तो यानी कि क्वेश्चन का मुझे सही आंसर मिल गया। पर हाँ, ये तरीका कई बार आपको गलती भी आपसे करा सकता है कि अगर आपने एक चीज को गलत मैच कराया तो आप गलती भी कर सकते हैं, पूरा क्वेश्चन आपका गलत हो सकता है। तो जब तक आप पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट ना हो तब तक आप इस शॉर्टकट तरीके पे ना जाएं, आप एकदम नॉर्मल तरीका अपनाएं कि सारी चीजें मैच कराई और मैच कराने के बाद फिर हमने क्वेश्चन का सही आंसर यहां पर ढूंढा। अब यहां आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें कहा 2019 का क्वेश्चन है। रादर इस क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे बेटा अगले वीडियो के अंदर, अभी हम यहां तक रखते हैं। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा डाइजेशन के कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अगर आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका अच्छा लगा हो, या अगर आप ऐसे ही और भी वीडियोस चाहते हैं जिनके अंदर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के वीडियो एक्सप्लेनेशंस प्रॉपरली अवेलेबल हो और टॉपिक वाइज अवेलेबल हो, तो आप हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन पाने के लिए आप बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। और लगातार अपने लक्ष्य की तरफ यानी कि NEET में सफलता की तरफ लगातार पूरी मेहनत से लगे रहें, क्योंकि आप एक चीज ध्यान रखना, चाहे मैं हूं या कोई भी टीचर है, आपके पेरेंट्स हैं, हम सबका मिला करके आपकी सफलता में जो योगदान है वो हार्डली टेन परसेंट के आसपास होता है। बाकी नाइन्टी परसेंट आपकी सफलता या असफलता आप पे डिपेंड करती है। और ध्यान रखना, सफलता या असफलता दोनों ही चीजें, विशेषतः मैं सफलता कहूंगा कि जो आपकी सक्सेस है वो बेटा कभी रिसोर्स पे डिपेंडेंट नहीं होती।
यानी कि ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है तो आपको सक्सेस आसानी से नहीं मिल सकती है। आप देखिए, इस बदलते हुए टाइम में ही क्या हमने कभी सोचा था कि हम अपने घर में, अपने जो है रूम में बैठ करके हम कहीं दूर किसी रिकॉर्डेड वीडियो को या हम इस तरीके के लेक्चर्स को अपने पास देख पाएंगे? तो हम देख पा रहे हैं ना। तो हम इन चीजों का, इन फैसिलिटीज का बेनिफिट उठाएं और उस बेनिफिट को हम अपनी सफलता में हम ऐड करते जाएं उस बेनिफिट को। तो कुल मिलाकर के आप ज्यादा बेहतर करें, हर दिन आपकी जूलॉजी सब्जेक्ट के लिए जो समझ है वो और ज्यादा बेहतर हो, आप मेडिकल कॉलेज के दरवाजे के और ज्यादा पास तक पहुंचे, उसके लिए अपने को लगातार एफर्ट करते रहने हैं।